Pathaan नई टेक्नोलॉजी के साथ रिलीज होगी शाहरुख खान की Pathaan, ऐसा करने वाली पहली भारतीय फिल्म बनी। इन दिनों अगर किसी फिल्म की सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है तो वह सिर्फ बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान की फिल्म Pathaan की है। फैंस से लेकर आलोचकों, राजनेताओं और उलेमाओं तक सभी इस फिल्म का पुरजोर विरोध कर रहे हैं। Pathaan का पहला गाना रिलीज होते ही शाहरुख खान, दीपिका पादुकोण और जॉन अब्राहम स्टार यह फिल्म सभी ने निशाने पर आ गई थी। देश भर में चल रहे विरोध प्रदर्शनों के बीच अभी भी कुछ लोग ऐसे हैं जो इस फिल्म के रिलीज होने का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। ऐसे इन लोगों के लिए फिल्म से जुड़ी एक ऐसी खबर आ रही है जिसे सुन सभी के चेहरे खिल उठेंगे। इतने विवादों के बीच Pathaan को लेकर खबर आ रही है कि फिल्म को भारत में पहली बार नई टेक्नोलॉजी के साथ रिलीज किया जाएगा। बेशरम रंग पर जमकर चल रहे विरोध के बीच Pathaan को लेकर सामने आ रही रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि शाहरुख दीपिका की film ICE immersive cinema experience technology के साथ रिलीज की जाएगी। यह फिल्म के लिए किसी उपलब्धि से कम नहीं है क्योंकि Pathaan ऐसा करने वाली भारतीय सिनेमा की पहली फिल्म होगी। इस बात की जानकारी खुद यश राज फिल्म्स के distributor vice president Rohan Malhotra ने दी है। रोहन मल्होत्रा ने हाल ही में एक मीडिया संस्थान से बातचीत करते हुए इस बात का खुलासा किया और इसके अलावा भी कई बातों की जानकारी साझा की। हुमा कुरैशी, विदेशी एयरपोर्ट पर सामान के लिए दर ब दर भटकने पर फूटा हुमा का गुस्सा, बोली बेहद बेकार सर्विस। अपने इस साक्षात्कार में रोहन मल्होत्रा बोले, Pathaan आईसीई फॉर्मेट में रिलीज होने वाली भारत की पहली फिल्म होगी। आईसीई थिएटर फॉर्मेट में साइड पैनल शामिल हैं, जो मुख्य स्क्रीन के साथ होता है। यह एक पेरिफेरल वर्जन बनाता है, इस तरह रंगों और गानों के साथ शानदार एक्सपीरियंस देता। आईसीई फॉर्मेट ने भारत में दिल्ली एनसीआर में दो पीवीआर सिनेमा साइटों के साथ शुरुआत की थी। फिलहाल इस format film Avatar the way of water cinema घरों में लगी हुई है और अब Pathaan इस फॉर्मेट में रिलीज होने वाली पहली भारतीय फिल्म होने वाली है। Pathaan विवादों के बीच करोड़ों में बिके शाहरुख खान की Pathaan के ओ टी टी राइट्स इस प्लेटफॉर्म पर देगी दस्तक। शाहरुख खान, दीपिका पादुकोण और जॉन अब्राहम की फिल्म के पहले गाने पर बेशरम रंग में अभिनेत्री द्वारा पहनी गई भगवा रंग की बिकिनी पर जमकर बवाल मचा हुआ है। हालांकि अब इस गाने के बाद Pathaan का नया गाना झूमे जो Pathaan भी रिलीज हो चुका है, जिसको लोगों की अच्छी प्रतिक्रिया मिली है। यह फिल्म 25 जनवरी को सिनेमाघरों में दस्तक देने वाली है।